हेलो नमस्कार दोस्तों मैं अनीश होजा आप सभी लोगों का आप लोग के अपने युट्व चैनल लेक्शन पे एक नए वीडियो के साथ स्वागत करता हूं दोस्तों जैसे आपको पता है कि वीपीएसी का जो एक्जाम डेट 21 सेप्टेमबर पुधवार को होने की सम होने उसको केंसिल करके अब जो एक एक्जाम होगी और तीस नो दुहजार बाइस को सुक्रवार को आयो जित की जाएगी ठीक है और यह जो परिक्षा थी यह यूपीएसी का मेंस होने के खारण ए दिल्ली में नितीश कुमार के घिराव के बाद ए सीमो आफिस नितीश कुमार एंट वीपीएसी अध्यक्ष सभी लोगों के बैठक के बाद यह ने रिया गया है कि अब जो 67 की वीपीएसी का जो एक्जाम होगा प्राराम्भी की एक्जाम होगा ठीक है ओब 30 सेप्टेमर को होगा ठीक है और 12 बजे मध्यान से 2 बजे अब प्राहन तक एकल पाली में ही आयोजित की जाएगी इसका भी बहुत बिरोध हुआ था अब एकल पाली में ही होगी ठीक है और यह परिक्षा बस तुनिष्ट प्रकृति की होगी अभ्यरती 11 बजी अब 11 बजी पुर्वाहन तक परिक्षा के अंदर में प्रवेस कर लेंगे 11 बजे के बाद कोई इंटरी आपको नहीं होगी और उक्त परिक्षा का इप्रवेस पत्र जो एडमीट कार्ड है और 20 सेप्टेमबर से डाउनलोड आप कर सकते हैं आयोग की वेवसाइट पे जाखड़के ठीक है दोस्तों तो अब ज्यादा दिन नहीं है आपको 30 सेप्टेमबर को एक्जाम है 39 को और आज आपका डेट क्या हो गया 9 शिप्टेमबर यानि कि टोटल अगर आप माने तो आपके पास 19 से 20 डेज बचा हुआ है तो इसमें हम क्या कर रहे हैं हम अपने चैनल पे बिहार के सभी करेंट अफियर्स एक वीडियो बहुँ जल्द अप्लोड भी कर जिया जाएगा और आप उसका पेडियो भी टेलिग्राम पर भी प्राप्ठ कर सकते हैं तो आप बिहार से बिहार से स्पेशल साथ ही साथ हम आपको रैपिड रूप से कुछ टेस्ट का भी प्रियास करेंगे कि आपको टेस्ट भी दिया जाए ताकि आप लोगो बहुँ ज्यादा वेर्फिट तो thank you for watching अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को subscribe करके support करें जैसे ही कोई भी वीडियो upload होगा वैसे ही आपको notification मिल जाएगा thank you for watching